वाट्सप गाइज, I hope you are doing well, I am Veer, welcome to study lover, देखिए हम यहाँ पर political discussion कर रहे हैं और उसके अंदर हमने features of the constitution वाला ये chapter चल रहा है हमारा, तो features of the constitution के तहत, अब तक हम ये complete इतने सारे features जो हैं, इसके discuss कर चुके हैं, ओके, तो ये वाला complete हम तीन पार्ट में अब तक discuss कर चुके है पार्ट फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड, तीनों के जो link है, मैं आप लोगों को नीचे देदूँगा, जिसने अब तक नहीं देखे हैं, जो next वाला है, हमारा पार्ट फोर ये आने जा रहा है, ठीके न, तो इस पार्ट फोर में हम क्या discuss करेंगे, secular state क्या होता है, universal adult franchise क्या हो क्या होता है, independent body क्या होता है, emergency provision क्या होता है, और three-tier government system क्या होता है, देखें, यहाँ पर आप लोगों को ये थोड़ा detail में मैं इसलिए बता रहा हूँ, क्योंकि complete जो आगे political lecture है, वो completely इनी provision के उपर चलेंगे, यहाँ पर only एक topic दे रखा है, एक point दे रखा है, पर लेकिन आगे चल चल कर इन पर एक एक chapter बन जाता है, तो इसलिए यहाँ मैं आप लोगो थोड़ा detail में बता रहा हूँ, जिससे आप लोग आगे अच्छे से correlate करके चल सकें, अच्छे समझ सकें कि हम किस provision की बात कर रहे हैं, क्योंकि अगर मैं आप लोगों यहाँ पर यह चीज़े बता कर चल रहा हूँ, तो जो भी यह lecture देखना स्टार्ट कर रहा है, अगर किसी ने लास्ट के तीन अब तक लेक्चर नहीं देखें, प्लीज पहले वो देख लिजेगा, आपके मैंड में clarity आ जाएगी, और आज यह last provision है आप ठीक है, तो यहाँ यह chapter फिनिस हो जाएगा, फिर आगे next start करेंगे हम लोग, तो आईए अब start करते हैं, और एक बार में clarity और कर देना चाता हूँ, आप लोग के mind में, बागी तो सब को maximum पता ही होगा, थोड़ा सा आप लोग को यहाँ पर एक idea हो जाना चाहिए, वो क्या है, देखें जैसे ही आप लोग यहाँ पर जात फाइदा होता है, प्ले लिस्ट में जाने से फाइदा यह होता है, कि आप जो भी यहाँ पर देखना चाहते हैं, जिस भी subject से related, government scheme की एक video डार लख यहाँ पर, यहाँ पर यहाँ पर जाएंगे, तो हाँ पर जाकर अगर क्लिक करेंगे, तो सारी वीडियो एक साथ खुल ज जर आएंगे, यहाँ पर, यह A to Z जितनी भी हाँ पर पॉलिटी की वीडियो आप लोग को सिरीज में हाँ खुल के आ जाएंगे, क्योंकि मैंने एक लग से playlist बना रखी है, प्ले लिस्ट में आप लोग अच्छे से सारी वीडियो अराम से देख पाएंगे, जितनी भी लेकिन अगर इससे भी रिलेटेड, complete एक वीडियो देखना चाहते हैं, तो यह रही यहाँ पर, religion versus constitution, बहुत ही अच्छे से वीडियो completely explain की है, मैंने आपर, यहाँ पर भी आप लोगों को अच्छे से समझना चाहते हैं, कि religion और constitution और secularism है क्या, तो यह वाली वीडियो देख होना चाहिए, कि यह starting में, जो हमारा constitution बना था, उस time पर हमारे constitution में नहीं था, तो कई बार इससे direct question आता है, ठीक है, कि secular word starting से constitution में था, और थोड़ा सा controversy में भी एक उस दिनों से यह, और देखें, एक बात और बताता हूँ मैं आप लोगो, अब एक student ने, आप मैं सी, एक student में comment किया था, तो वो idea मुझे काफी अच्छा लगा, और इस तरीख का idea अगर आप के भी mind में आते हैं, तो आप दे सकते हैं, मैं आप लोगो constitution, constitution ही नहीं पढ़ाऊंगे, आप ए constitution का current affair है न, वो भी इसके साथ मैं add करके पढ़ाऊंगा, मैं आप लोगो, ठीक है न, तो ज वैसे यह ज़्यादा बेटर रहेगा, अगर साथ में लेके चलो, तो आप लोगो current में क्या चल रहा है, उस topic से लेटर वो भी पता चलता रहेगा, तो यह अच्छा लगा मुझे काफी वैसे suggestion, अगर आपके mind में कुछ भी suggestion आता है, तो फिर हैं आप Facebook के page पर suggestion दे सकते हैं, ठीक है, तो यह word लिखने की जुरत नहीं थी, तो इसलिए काज जब BJP की government आई, तो controversy आ गई, उन्होंने बोला, किया secular word हटाओ, पहले constitution में नहीं था, यह Congress के द्वारा add किया गया, ठीक है, add कब किया गया, अगर आप लोग को देखो, तो 42nd amendment के तहत, 42nd amendment के तहत, preamble में amendment क किया गया, तो उसमें secular word add किया गया, तो secular word add किया गया, तो 1976 में यह duration कोन सी थी, emergency वाला time था, आप लोग को समझ में आता है, यहाँ पर, इंद्रा कांदी जी का time period था, तो उस time पर यह add किया, पर लेकिन BJP बोल रही थी, कि इसको हटाओ, तो उसके इर्दगिर्द काफी controversy द मतलब है कि completely separate कर देना, किसको separate कर देना? government को, मतलब इस state को, जो state के subject होते है, उसको completely separate कर देना, कहीं से? religion से, तो वहाँ पर यह है secularism का मतलब, पर लेकिन हमारे हाँ पर यह नहीं है, हमारे हां पर पर promote किया जाता है, एक तरीक दे support किया जाता है, जैसे यातरा ले ले लिज अगर ये भी concept आप लोगों को पुछा जाए तो हमारे यहां का जो secularism का concept प्रोग्रेसिव है ठीक है ना, प्रोग्रेसिव है क्योंकि help कर रहा है एक तरीके से और उनका तो बिल्कुल एक तरीके से separate कर देना है बिल्कुल की religion अलग रखो और वो अलग रखो तो administration तो हमारे यहां का थोड़ा सा different है ओके तो यहां पर क्या बात बोली जाती है तो हर एक citizen के यहां पर जो भी citizen के किसी के belief है या कुछ भी अपना faith रखता है वर्षिप करता है तो सब को secure किया जाएगा हमारे यहां पर ऐसा नहीं है ऐसी छोड़ दे जाएगा कि एक कोई अगर majority वाला कोई एक group है वो दूसरे वाले को suppress कर देगा ऐसा कुछ नहीं है वहाँ पर government बीच में आ जाएगी ठीक है तो यह बात है आपर इसके अलावा क्या है देखिए equal protection मतलब equal protection of the law और equality before law मतलब protection भी होगी equality before law सब को ला के सामने equal रखा जाएगा और protection भी सब को मिलेगी equal article 14 के अंदर आता है मैं आप लोग को बता था article रेटनी की याद जरूरत नहीं है इतनी बार repeat हो जाएंगे कि आप लोग याद रहा जाएंगे lecture को अगर ढंग से सुनके चलेंगे तो इसके बाद में discrimination का concept आता है discrimination की बात करते है तो ये article 15 के अंदर आता है ठीक है? article 15 के अंदर आता है और जब आती है freedom की बात आती है यहाँ पे freedom of conscience and the right of the freely professed या practice या propagate अपना religion अगर इस तरीकी की भी कोई बात आती है देखे हर टाइप की freedom है मतलब अप ऐसा नहीं है आप अपने religion के से related कोई mandir बगारा बना सकते है मजीत बगारा बना सकते है church बना सकते है जो भी आपका religion है तो propagate कर सकते है उसको practice कर सकते है वहाँ पे कोई भी बाउंडेशन नहीं है तो हर एक आदम है इंसान इंडिपेंडेंट है तो इसलिए हमारा जो हमारा जो पर हमारा जो हमारा जो यहां पर विचार है secularism का वो थोड़ा progressive तरीके का है ठीक है ना सब अपना related to इससे religious जो affair है उसको manage कर सकते है वो 26 article के अंदर आता है इसके अलावा जो जो अचली बात है जिसकी वेसे मतलब एक secularism concept अच्छे लेलों बनावा है वो क्या है कि tax नहीं लगा जा सकता है जिस तबीक से पुराने टाइम में आप लोगों ने देखा होगा जजिया टेक्स लगा जाता था ठीक है चलिए जजड़े टेक्स की बात या गिए तो बताये जजिया टेक्स कि स्टाट किसने किया था उके तो लगा जाता है उस टाइम पे लगा जाता था तो protection देने के लिए मतलब हिंदू थे जो उस time पे मोई यहां पर जब हिंदू थे उस तो यह माना जाता है तो इस तरीका कोई टेक्स भी नहीं लगा सकते तो इस तरीके की बात है और अगर हम एजुकेशन अपनी देखे तो उसके अंदर भी एक उनकी बात मैं यहाँ पर कर रहा हूं तो आप लोग को यह भी पता होना चाहिए देखे थोड़ा सा जला जला सा डिफ्रेंस होज़ाता है क्या करेगा कि रिलीजेस इंस्ट्रक्शन नहीं दे सकते हैं एजुकेशन इंस्ट्यूशन में इस्टेट हटा देगा वहाँ पर इस् अगर वहाँ इसक यह पर आप लोगों को यहाद रखनी इसके अगर अपने इसके मिलेगा कांइन के है कि वो conserve कर सकते है अपनी अगर कोई उनकी language है वो different है normal language से मतलब एक उनकी language है अगर आज की date में तो उसको secure कर सकते है ठीक है minority के rights है उनको भी secure किया सकते है अपने educational institution से लेटर किस तरीके से वो करना चाते है तो इस तरीके के community Muslim हो गया बुद्धिजम हो गया वह जादा इतना नहीं है तो minority में हो जाएगी वहां पर इसी तरीके से पोजिटी भी हो सकता है अपोजिट चले जाओ जाओ जम्मोर कास्मीर में वहां पर क्या है Muslim community हमारी इसके अलावा uniform civil code की बात करते है आर्टिकल 44 में आता है तो इसको तो uniform की जब बात ही कर रहे है तो 44 भी uniform ही है तो direct article याद रख सकते है आराम से बहुती news में है ट्रिपल ट्रा की जब बात आती है निकलके तो उससे लेड़ेड uniform की उनिफर्म सीविल कोर्ड की बात आती है कि सारे सेटिजन को एक उनिफर्म सीविल कोर्ड होना चाहिए ठीक है कि मतलब जिस तरीके से महीला है माली जब Muslim community में है या Hindu में है दूसरी community में है तो उनके जो right है वो equal होने चाहिए, तो equality वारी concept यहाँ पर बात की गई है, लाने के लिए, यह बात की गई, concept में हाँ पर बताई चुका हूँ भी आप लोगो separate रहता है, अगर western country में देखा जाए, तो church और जो politics रहती है, उनकी बिल्कुल separate रहती है, और जो हमारे हाँ पर अगर concept देखा जाए, उनके वाला, देखे, negative concept, अगर इंडिया का जो concept देखा जाए, उनका negative था, church secularism को concept, हमारे यहाँ क्या था, पोजेटिव था, तो यहाँ करें, इनेकल, applicable, हमारे यहाँ पर applicable नहीं होता है, क्योंकि हमारे यहाँ पर multi religious society है, ठीक है, तो इसलिए क्या होता है, हमारा जो concept है secularism को positive है क्योंकि हम सब धरम को equal से support करते है, तो positive आता है, इसी तरीके से हमारा constitution आया, जब भी implement किया गया है, तो communal award थे, मतलब जो दिये गए थे, किस्त के द्वारा, आपको पता होगा, हम लोगों ने discuss किया था, starting में, 1909 के तहट, Monte Merlo लगा लिजे, या फिर, यह वाला जो था act, त तो इन act के तहट, और भी कई सारे act थे, जिसके तहट क्या था, communal representation दीती, मतलब क्या था, कि अगर muslim community है, तो muslim ही कोही vote दे पाएगा, अगर muslim का कोई leader कड़ा हुआ है, हिंदू community है, तो हिंदू कही दे पाएगा, तो इस तरीके से जो separate किया गया था, तो वो concept हटा दिया लिए जब constitution आया, और नया concept निगल कैया है, reservation का, अलग-अलग reservation schedule caste के लिए, schedule tribe के लिए, तो उनके लिए अलग-अलग reservation की बात आई, और आज की date में जो हम बात कर रहे है, वो किस के लिए कर रहे है, 33% reservation की बात कर रहे है, परल्लेमेंट में किस के लिए, महिलाओ के लिए, पर लेकिन खड़ा जो होगा, वो CST का बंदा होगा, पर लेकिन बोट कोई भी दे सकता है, यहाँ पर लड़की हो सकती है, लड़का हो सकता है, खड़ा, पर बोट सारी community देगी, ऐसा नहीं है कि Muslim या CST के ही उसको वोट देंगे, तो यह concept है हमारे आप तो बहुत ही सोच हाला गया हमारे constitution में, इसको देखके तो मुझे constitutional maker के उपर प्यार आता है, क्योंकि देखे यार यह इतने guts की बात है, इतनी सोचने वाली बात है यह, कि आप लोगों ने क्या-क्या universal कर दिया, मतलब हर एक adult, जो भी adult है, जो भी 8-18 साल की उमर हो चुकी है, या उससे उपर ह हो चुकी है, वो vote का concept है, ठीक है न, हाला कि starting में 18 नहीं था, starting में 21 था, फिर घटागे 18 गर्दी, तो यह बहुत ही एक आप लोग कह सकते हैं कि एक political will की बात है यह, यह सब country में नहीं हुआ है, अगर आप लोग देख सकते हैं, US से भी काफी दिनों पहले यहाँ पर democracy आ date में, USSR को देख लिजे, उसने 1936 में, France को देख लिजे, 1945 में हमारे पास में ही आकर, Italy को देख लिजे हमसे भी बाद में, और यहाँ पर Swedishland को देख लिजे, इन्होंने तो हदी कर दी जिसको आज की date में आप world की सबसे अच्छी country मानते हैं, तो यहाँ पर देखे हमारे constitution maker न नहीं थे, हमने उनकी बुद्धी के ओपर trust किया, कि वो अपनी बुद्धी से vote देंगे, ठीक है, तो देखे अगर मान लिजे, एक बात निकल के आती है, हम लोग क्या कहते हैं, कि अगर कोई हमारे, हमारी society में बड़े बुडे इंसान है, उनको mobile चलाना नहीं आता है, ठीक है, तो अगर उनको बताएंगे, तो उनको भी सीखना आ जाएगा, चलाना आ जाएगा, तो जब तक हम किसी के हाथ में को instrument देंगे नहीं, तो उसको चलाना कैज़े सीखेगा, उसको तभी तो पता चलेगा, जब किसी के हाथ में instrument देंगे, बच्चों के हाथ में दे, तो आ को स्टार्टिंग में ही वोटिंग का राइट दे दिया गया ठीक है तो आज की डेट में देखा जाए तो इलेक्शन के लिए एक बेस बन गया है जो युनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज है और उसी की वज़े से लोग सभा हो चाहे सब जगए है हर एक सिटीजन देख लिए जिसकी अठारे साल या ठारे साल चे उपर हो गई है जो कोई अच्छा खासा अमीर है राजा रजवारे उनको वोट का राइट दे दिया या फिर पढ़ा लिखा इंसान है उसको वोट का राइट दे दिया सब को voting का right नहीं दे रखा था तो यहाँ पर हमने क्या किया सब को दे दिया हमारे constitution में करने ठीक है तो voting जो right था उडे यूज कर दिया गया 18 साल जो की 21 साल था कब किया गया 1989 में 61th amendment के टहफ constitution amendment 1988 तो आप लोग को याद रखना है कई बार question पूचा जाता है इससे direct question आता है निकल के किस के तहत हमने इसको गटाया तो 61 constitution amendment के तहत देखे आप लोग अगर ऐसे से रटने बैठेंगे न तो याद नहीं रहेगा लेकिन बीच बीच में जब इन ये यूज होते रहेंगे देखे ये बोल रहे है कि बड़ा ही bold experiment था अगर उनका देखा जाए और highly remarkable था जिस तरीके से उन्होंने क्या किया पूरी इतनी बड़ी population थी हमारी vast country एक तो देखा जाए कि इतनी बड़ी country है जाते थे तो democracy का base बढ़ा दिया उन्होंने पहले कुछ आदमी ही वोट दिया करते थे अब सब वोट दे रहे हैं यहां पर इस तरीके से respect भी बढ़ गई जो खुद यहां के common people है उनकी रिष्टी जो रेस्पेक्ट भी वड़ गई चाहे कोई किसी भी तबके का इंसान हो वो वोट डाल सकता है चाहे पढ़ा दिखा ओ चाहे नहीं हो चाहे कोई भी हो चाहे रहने के लिए छतना हो पर वोट डाल सकता है ठीक है तो एक तलिक से खहीने का principle प्रिक्विलिटी बा होता है मतलब एक प्राइम निश्टर से लेके भीग मागने वाला कोई भी इंसान हो उस लाइन में खड़ा होता है तो यह है इक्विलिटी डेमोक्रिसी तो इस तरीकी की यह मतलब ताकतवर डिसीजन है आप इसको बहुत ही अच्छा डिसीजन मान सकते है और सोचने वाला डिसीजन मान सकते हैं यह डिसीजन आसान नहीं है क्योंकि अगर वुल्डे की कंट्री के देखो तो वो डिसीजन यह नहीं ले पाए कभी बहुत बाद में जाके उन्होंने यह डिसीजन लिया है इसके अलावा जो नेक्स्ट कोंसेप्ट निकल के आदा हुए सिंगल सिडि जाते हैं सेंटर अलाग के राइट् प्रोट कराता है तो काफी अच्छे राइट मिल जाते हैं आप चेडिय कर सकते हैं हमारे आप सिंगल सिडिजばいद्र का कोंछेट है ऐसा कभी नहीं大 पर है कि हमारे आप यांव cובןन हें फो प्रटेक्स हो तो सिंगल सिडिजन Sicherheit आप और इक्वेलिटी पर रखा गया है सबको, ऐसा नहीं है कि कोई किसी स्टेट में जन्मा है तो उसको नहीं दिया जाएगा, मध्यपरदेश में जन्मा है तो नहीं दिया जाएगा, महराष्ट में जन्मा है तो दिया जाएगा, तो ऐसा कुछ नहीं है, सबको इक्वेल रखा के लेकि आना हम लोगों को ठीक है तो हाँ पर थोड़ा सा एक्सेप्शन आ जाता है निकल के अगर इनको छोड़ी जाए बाकी सब जगे एक्वल है ठीक है तो यहाँ पर थोड़ा से एक्सेप्शन आपको जम्मूर के समीर में देखने को मिलेगा आप और दूसरा था से देखने को मिलते हैं कॉंफ्लिक्ट देखने को मिलता है काश और वार मिलती है कि हिंदी इंप्लिमेंट नहीं करने देंगे साथ वाले और नोर्थ वाले बोलता है कि हिंदी इंप्लिमेंट करेंगे तो इस तरीके कई सारे डिस्प्यूट देखने को मिलते हैं ठीक है तो तो इस तरीके के जो हम religion और caste के उपर आपस में लड़ते रहते हैं तो कहीं नहीं हमारे constitution maker ने ये कभी नहीं सो जाता कि आगे चल कर भी सी तरीके से लड़ेंगे तो ये कहीं नहीं हमारा time आ गया कि हम realize करें constitution maker ने जिस तरीके से हमारा constitution बनाया है उसको पहचाने ढंग से और तुम हिंदूों मैं मिसल्मान हूँ वो सिखे ये इसाइये इनको मार दो फिर वही नाना पाटिगर का dialogue या दाता है मुझे नाना पाटिगर जी का जब वो खुन निकालके एक मिलाते हैं हिंदू और मुसलिम का बोलते हैं बता कौन सा हिंदू का है कौन सा मुसल्मान का है जब बनाने वाले ने इसमने फरक नहीं किया तो तू कोन होता है फरक करने वाला तो काफी अच्छी मूवी है काफी अच्छा dialogue है तो आप लोग को कम से कम इन सब चीजों से उपर उटके आना चाहिए ठीक है तो तबी एक अच्छे लेवल की सोसाइटी हम लोग कर जो बाओ बना जाता है वो इंडिपेंडेन्ट बोड़ी के द्वारा ही बना जाता है सबसे पहले एक्शन कमिशनर ओंडिया किसी का वस नी चलता है उपर आगर इसके उपर वस चलने लगा तो खानी खतम हो जाएगी तो एलेक्शन कमिशmara और इंडिया है यहाँ पर तो फ तो center का election commission होता है वो नहीं कराता है okay controller auditor general of India इसको बोलते हैं आप लोग account की देखवाल करता है center state के मतलब एक तरीक से guardian भी बोला जाता है इसको public की money का क्यों क्योंकि taxpayer की money है जो की center के पास में है उनसे पूछा जाता है कि आप इसका धंग से use कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं डंसे उसको खर्च कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं तो यह भी इनी के ओपर रखा जाता है इनी से पूछा जाता है तो यह इसके देख रेग में रहता है तो यह भी independent वोड़ी है कैग आप लोग ने देखा होगा congress की government के टाइम पर जो गोटाले निकल के आए जैसे ने बड़े बड़े जो के जो इतने भी scam निकल के लिए तो यह सारे जो निकल के आ रहे थे यह इसके अलावा क्या है यह पर UPAC की बात लेज़े आप यूनियन पब्लिक सर्विस कमिशन यह exam कंड़क्ट कराते है ओल इंडिया सर्विस की बात आती है तो आपके माइंड में कौन से एक्जाम आते है देखे ओल इंडिया सर्विस की जब बात आती है उसमें आप लोग को तीन एक्जाम आते है चलिए कमेंड बॉक्स में आंसर दीजे कल इसका अंसर बताऊंगा फिर नेक्स्ट जब लूँगा ठीक है माइंड में क्लियर आटी आएंगी एक बर ढंक से सोचेंगे तो आपके माइंड में फिर याद रहेगी वह चीजे और जो सेंटर सर्विस होत महरास्ट को हो गया इस तरीक से हर एक स्टेट का अलगलग सर्विस का पवलिक सर्विस कमिशन है वो सिटेट के एग्जाम कंडेक्ट कराते हैं और इसी तरीक से वहाँ पर पर्लोग को याद रखनी है थोड़ी छोड़ी छोड़ी सी बात है इस पर ही जरा-जरा झाप इनको consolidated fund से निकाले जाते हैं, तो government के हाथ में इतनी power नहीं है, कि अगर इनको एक बार appoint कर दिया जाए, तो ये मतलब किसी भी तरीके से अपने favor में इनको लाए जा सके, सारी चीज़े इनकी independent रखी गई है, तो ये independence बनाने के लिए ही इनको रखा गया इस तरीके से, ओके, इ एक extraordinary situation होती है, ठीक है, जब ये इस तरीके के जो emergency हम लोग implement करते हैं, तो, ओके, तो ये starting से incorporate किये गए हमारे constitution में, तच्छे ये बताइए, प्रोविजन किस country से लिए गए है, नीचे comment box में बताइए आप लोग, ठीक है न, तो incorporate किये गए है country में, हमारी में हापे, तो क्यो safeguard करने के लिए हमारी sovereignty, sovereignty को कोई hurt ना कर सके, unity को कोई hurt ना कर सके, integrity को hurt ना कर सके, security को हमारी hurt ना कर सके, और democratic political system और constitution को protect करने के लिए, ठीक है न, तो इस तरीके के ये provision रखे गए है, तीन तरीके कि हापे emergency होती है, क्या होती है, national, state और financial, state को president rule भी कहते है, बहुत बार आप आपर ये बात आती है, बहुत ही ज्यादा important है, जब बढ़ाओंगा यहाँ पर तो बताओंगा आप लोग को किस तरीके से इसका violation किया जाता है, यहाँ पर आप लोग को याद रखना है, जो national emergency लगाते है, war के बेस पर, external aggression के बेस पर, ठीक है न, और तीसरा है, armed rebellion के बेस प बहुत ही broad word है, उसको बोला नहीं जा सकता है, कौन सा disturbance हुआ है, तो इसलिए क्या किया गया, जो हमारी पहले emergency लगी थी 1975 से 1977 तर, तो वो internal disturbance की वज़े से लगाई गई थी, तो उसको change करके arm rebellion कर दिया गया, मतलब एक define कर दिया गया, ठीक है, पहले वो define नहीं था, तो कोई उठाके, लगा सकता था, emergency अगर देखा जाए तो, तो आगे से कोई ना लगा सके, तो इसलिए इसको ठोड़ा define कर दिया गया, आप लोगो बताना है कि किस constitution amendment के थायप, इसको define किया गया, कहाँ पर इसको change किया गया, तो यह बताना है आप लोगो comment box में, ओके, तो article किसमें कहाँ पर लगता है, अगर कोई भी, center कोई direction देता है, और state उसको धंक से follow नहीं कर पाता है, तो यह लगता है, 365 पे, तो maximum जो लगता है, 356 पे लगता है, और 365 पे है, यह बहुत कम लगता है, ठीक है, maximum जो होता है, यह वाला use होता है, तो आप लोगो इसको याद रखना है ठीक है, और जो financial emergency होती है, sorry, वो क्या होती है, वो 360 के अंडर आती है, okay, financial emergency किसके अंदर होती है, 360 के अंडर आती है, तो देखिए, यह financial stability provide कराने के लिए होती है, और इसमें क्या होता है, इस emergency के दोरांत क्या होता है, central government के हाद में सारी power आ जाती है, तो हमारा जो structure, जो federal system ह है, वो change हो के unitary बन जाता है, यहाँ पर, यह भी कई बार पूछ ले जाते है, तो यह कई सारे concept है, तो अगर आप से कोई पूछे हमारा जो federal system हो unitary कब बनता है, तो emergency के time पर बढ़ता है, ठीक है, तो यहाँ पर जो complete power हो जाती है, वो किसके हाद में आ जाती है, वो आ जाती है, center के हाथ में, तो याद रखना है, आप लोको normal देखे, हमारा जो federal है, वो normal duration, normal time में federal है, पर लेकिन अगर emergency के time पर unitary बन जाता है, तो यह हमारे constitution का unique feature है, अगर देखा जाए तो, ठीक है न, तो इस तरीके का unique feature भी हमारे constitution के अंदर में, इसके अलावा three tier government की बात की गई यह, यह last provision है, आपर three tier government की बात की गई है, देखे, originally जो था, यह भी question कई बार पूछ लेता है, originally हमारे constitution में, पंचायत और municipality इस नाम की चीज नहीं थी, ठीक है, तो यह कब आई, 73rd और 74 constitution amendment के तयाता है, 1992 में, question बहुत बार पूछा जाता है, amendment भी पूछा जाता है, और कब ह यहाँ पर कौन है, जो local government का एक तरीक से जनक दाता माना जाता है, ठीक है, बताईएगा question में, इसमें क्या है, part 9, part 9 नया add किया गया है, और schedule 11, तो यह भी मैंने आप लोग को पहली बता चुका हूँ, तो देखे, repetition में होती रहेंगे काफी चीज, तो इसलिए याद भी हो लोगो, 74 amendment जो है, वो 1992 में आया, इसमें क्या किया गया, urban local body जाए जिन को municipality बोलते हैं, तो 9th A part add किया गया है यहाँ और new schedule 12th add किया गया है, तो यह complete यहाँ पर addition हुआ, जो नया नया addition हुआ, तो यह complete part है यहाँ पर constitution के, okay, इसके अलावा मैंने आप लोगों से question पुझा था, fundamental right के बारे में तो यह हमने अमेरिका से लिए है, DPSP, Directive Principle of State Policy, Ireland से लिए है, और 86 जो constitution amendment है, article 51 A के तहत आता है, 2002 में हुआ यह, ठीक है, तो यह क्या हुआ, यह होने के बाद में, एक अलग से fundamental duty add कर दी गई, तो 6 से 14 साल क बच्चों को यहाँ पर education के लिए था है, opportunity दी जाए, education, ठीक है, तो free education की बात की जाती है, देखे, आप लोग यार, जितने lecture सुनते है न, यहाँ पर, अगर आप लोग को कुछ भी सीखने को मिलता है, तो दूसरों को सिखा दिया कीजे, बस यह इतना कर दीजे, आप लोग इस तरीके का, so trick होता है, तो वो भी आप लोग बता दिये कीजे, फिर मैं आगे lecture में डाल दिया करूँगा, ठीक है, तो यह student रोबिन जी, इन्होंने यह send किया था, comment box में, तो मैंने वहाँ से उठाया है, और आगे से देखे, जिसका answer मुझे सबसे ज़्यादा regulator लगा करे मैं उसको last में, lecture के last में उसी का answer उठाया करूँगा, वहाँ से comment box से, ठीक है, बताया करूँगा, तो इसलिए अच्छे से अच्छा answer देने की कोशिस कीजिए, जिससे की, मतलब अच्छे से अच्छे participate कीजिए, मेरा कहने का मतलब यह है, direct or indirect way में, ओके, तो legislative council की बात की थी तू भी मजा कर, ठीक है, तो इससे आप लोग इसको याद रख सकते हैं, तो इसलिए, मतलब इस तरीके कर आपके पास में कोई भी छोड़ी छोड़ी तरीक है, तो आप लोग बता सकते हैं इसको, तो correlate भी कर सकते हैं, यह जो T हो गया, वो हो गया, तेलंगाना, U हो गया, B हो गया, बिहार, M हो गया, महराष्टा, J हो गया, जम्मु कस्मीर, और A हो गया, अंदरप्रदेस, और के हो गया, करनाट का, ओके, तो आज के लेक्चर में इतना ही देखिए, यह जो complete अब तक के चार पाट के जो लेक्चर लिए है, combined PDF आप लोगों को मिल जाएगी, यहा पसंद आता है, तो डिसलाइक भी करने का पूरा हक है आप लोगों को, और अगर डिसलाइक कर देते हैं, तो फिर बताइए कि डिसलाइक क्यों किया है, जिससे कि मैं आगे उसको इंप्रूव कर जगू, ठीक है, तो लर्निंग प्राइस लेह से देखिए, एक दूसरे के सा तो आज के लिए इतना ही PDF जरू डाउनलोड कर लिजेगा, यह combined PDF मिलेगी अब आपको, आज के लिए इतना ही, thanks a lot for listening, जै हिंद